Alright check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Vivo की तरफ से इंडिया में लॉन्च होने वाले एक और नए लेटेस्ट 5G smartphone के बारे में, जो कि Vivo iqoo u5e। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Vivo iqoo u5e की कंप्लीट डिटेल के बारे में। ये mobile इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पे लॉन्च होगा, क्या इसके specifications होंगे और क्या आपको ये mobile लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें 6.51 इंचेस के एक आईपीएस एलसीडी display आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 270 पीपीआई होगी। अगर बात करें इस mobile के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस mobile में गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के वेट की, तो ये mobile आपको 193 ग्राम का देखने को मिलेगा, जो कि थोड़ा हैवी वेट भी होगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में काफी अच्छी क्वालिटी की आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगी और कंटेंट वॉचिंग में आपको कोई भी शिकायत देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस mobile के बिल्ड की, तो इस mobile में फ्रंट ग्लास होगा और बैक ऑफ फ्रेम आपको प्लास्टिक का देखने को मिलेगा, जिससे कि इस mobile का लुक और डिजाइन आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा और यह mobile काफी ज्यादा स्लिम भी होगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जीपीयू के बारे में। इस mobile में एंड्रॉइड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। चिपसेट Mediatek Dimensity 700 होगा, जिससे कि आपको इस mobile की डे टू डे परफॉर्मेंस काफी अच्छी देखने को मिलेगी और गेमिंग के वक्त आपको कोई भी हीटिंग इशू भी देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के जीपीयू की, तो इस mobile में माली G fifty seven M C two GPU आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे कि इस mobile में काफी ऑसम क्वालिटी के गेमिंग ग्राफिक्स आपको देखने को मिलेंगे। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में एक सॉलिड प्लेटफॉर्म आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस mobile के मेन कैमरे की, जिसमें 13 और 2 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस mobile में एचडीआर का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस mobile से 1080p में काफी अच्छी क्वालिटी के फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस mobile में 8 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी 1080p होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile का कैमरा सेगमेंट बस आपको एवरेज ही देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कार्ड स्लॉट की, तो इस mobile में माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी 128 जीबी होगी। अगर बात करें इस mobile के रैम की, तो यह mobile आपको चार जीबी और छह जीबी के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस mobile में एक डिसेंट क्वालिटी का आपको लाउड स्पीकर देखने को मिलेगा और 3.5 एम एम जैक का फीचर भी इस mobile में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस mobile में Vivo के हर mobile की तरह आपको फिंगरप्रिंट सेंसर साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपको इस mobile में प्रॉक्सिमिटी एक्सेलेरोमीटर जैसे सारे सेंसर भी देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं इस mobile की बैटरी के बारे में, जिसमें 5000 एम एच की एक बड़ी एल I P O battery आपको देखने को मिलेगी और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी होगी। अगर बात करें इस mobile के कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस mobile में 2.0 टाइप सी यूएसबी पोर्ट आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी का फीचर इस mobile में नहीं होगा।
अब चलते हैं इस mobile के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के कलर, प्राइस और release date की। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कलर की, तो ये mobile आपको ब्लू और सिल्वर कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस mobile का प्राइस 15,990 होगा, जो कि थोड़ा हाई होगा। अगर बात करें इस mobile के release date की, तो ये mobile अभी इंडिया में रिलीज नहीं होगा। आपको इस mobile के लिए अभी थोड़ा और वेट करना होगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile का प्लेटफॉर्म और डिस्प्ले सेगमेंट काफी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। बस इस mobile का कैमरा सेगमेंट आपको थोड़ा डिसअपॉइंट करेगा, लेकिन ओवरऑल mobile के सारे फीचर आपको काफी अच्छे देखने को मिल जाएंगे। मेरे अकॉर्डिंग आपको ये mobile जरूर लेना चाहिए। अब सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile के रेटिंग की, तो इस mobile के सारे फीचरों को देखते हुए इस mobile की स्टोन रेटिंग होगी 6 आउट ऑफ 10। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।